अब पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री भी बॉलीवुड से पंगा लेने जा रही है। पाकिस्तान इंडस्ट्री की अपकमिंग मूवी Huey Tum Ajnabi, इस मूवी में इमोशंस, लव स्टोरीज, एक्शन सब कुछ देखने को मिलने वाला है। इसका Official Trailer रिलीज़ किया गया है जिसने पूरी इंडस्ट्री में बवाल मचा कर रख दिया है। तो ये movie one of the best movie होने वाली है पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री की, जो इसी साल eid ul fitar के मौके पर रिलीज़ की जाएगी। ये सारी मूवी बेस होगी एक लव स्टोरी के ऊपर जो 1971 की इंडिया वर्सेस पाकिस्तान की जंग में बांग्लादेश अलग हो गया था, बस उसी के बैकग्राउंड में ही ये लव स्टोरी होगी। जीनत और जुल्फ़िकार की लव स्टोरी 1971 की वॉर में बांग्लादेश के साथ ही जुदा हो गई थी। इस मूवी में अच्छी तरह से एक्सप्लेन किया जाएगा कि पाक भारत की जंग में बांग्लादेश किस तरह से अलहदा हो गया था और किन किन लोगों का हाथ था। इस फिल्म का Official Trailer तो बहुत कमाल था, अब हम इसको लाइटली नहीं ले सकते। हो सकता है कि ये movie the legend of Maula Jatt से भी ज़्यादा कमाल की हो, जो कि इसके ट्रेलर से पता भी चल रहा है। मूवी की कास्ट भी बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त होने वाली है, जिसमें Mikaal Zulfiqar, sadia khan, नदीम चीमा और हम सब की फेवरेट ayesha omar भी होने वाली हैं। इस मूवी में ज़्यादा फोकस Mikaal Zulfiqar की लव स्टोरी पर किया गया है कि वो अपने प्यार को पाने के लिए किस हद तक जा सकते हैं। इसके अलावा इसमें जो इमोशंस दिखाए गए हैं वो बहुत ज़्यादा कमाल के हैं। मतलब कि इस ट्रेलर को देखने के बाद आप इस ट्रेलर के साथ पूरी तरह से अटैच हो जाएंगे। ये मूवी पाकिस्तान इंडस्ट्री की हाईली बजट फिल्मों में से एक मूवी होने वाली है, जो कि वीएफएक्स और स्टोरी के हिसाब से बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त है। Huey Tum Ajnabi और money band मूवी का आपस में क्लैश हो सकता है, क्योंकि दोनों ही इसी साल eid ul fitar के मौके पर रिलीज़ होने वाली हैं। मे बी इनकी रिलीज़ डेट्स को चेंज किया जाए। दोनों मूवीज़ ही एक से बढ़कर एक हैं। मेरी भी इस मूवी के साथ बहुत सारी उम्मीदें लगी हुई हैं। आखिरकार बॉलीवुड के लेवल की मूवी भी हमें देखने को मिलने वाली है। अगर कोई न्यू अपडेट मिली तो मैं आपको लाजमी बता दूंगी। कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। वीडियो देखने का शुक्रिया।